हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का अपने परिवार everexam में एक बार फिर से स्वागत है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो बात करने वाला हूँ, जो आपकी सीरीज चल रही है, ठीक है, तो उसी के बारे में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ। कंक्रीट टेक्नोलॉजी के जितने भी आपके IS codes रहने वाले हैं, ठीक है, जितने भी आपके IS codes रहने वाले हैं उनके बारे में मैं यहाँ पर बातचीत करने वाला हूँ, ठीक है। Concrete technology coarse aggregate, fine aggregate के ऊपर आप-, आपके जितने भी IS codes वगैरह हैं, जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी के बारे में हम आपकी बातचीत करेंगे, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद जो स्टूडेंट आपकी पीडीएफ वगैरह की बात करते हैं तो उनके लिए मैं बोलना चाहता हूं कि आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लेना है, जो कि हमारा है everexam टेक के नाम से, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, यहाँ पर आपको जो भी आपका पीडीएफ होता है वो आपको मिल जाया करेगा। यहाँ पर आपका ये अपडेट हम करते हैं, अपलोड करते हैं, ठीक। ये हमारा ऐप है everexam ऐप, इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा, कोई दिक्कत आपको आती है उसके लिए हम आपके लिए अवेलेबल है ही, ठीक है। ये आपका SSC JE mains का जो आपका बैच है, ठीक है, जो आपका चल रहा है, अ, उसके लिए अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पे जाकर के आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इस नंबर पे जाइएगा, कांटेक्ट कर लीजिएगा। और जो कि आपका तेरह अप्रैल से आपका चल रहा है, ठीक है, चलिए। और इसमें आपकी जो टेस्ट सीरीज है वो आपकी फ्री रहने वाले है, जिसमें आपके आठ टेस्ट टोटल आपके रहने वाले हैं, तो उसे आप देख सकते हैं। देन ये आपका फाउंडेशन बैच है। इस, इस फाउंडेशन बैच में जो आपका थ्योरी वाला आपका, अ, सेशन रहने वाला है वो आपका 400 प्लस आवर्स का आपका केवल आपका थ्योरी, थ्योरी का सेक्शन सेशन यहाँ पर आपका रख-, रहने वाला है। उसके ऊपर अगर मैं बात करूँ, उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपसे, तो यहाँ पर जितने भी आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे, चाहे वो आपका rajasthan je का हो, क्योंकि आपको पता है बारह जून का भी आपका rajasthan je का एग्जाम है, या फिर आपका कोई भी आपका जेईई का एग्जाम जिसके लिए आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन हम रखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन, अ, प्रैक्टिस जो भी आपका बैच आपका रहेगा वो आपके लिए फ्री रहेगा, ठीक है। मतलब चार सौ घंटे केवल यहाँ पर थ्योरी है, उसके ऊपर में यहाँ पर आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस बैच फ्री रहने वाला है, ठीक है। जितने भी दो तीन चार जितने भी आपके वन ईयर में रहेंगे बैच, ठीक है। चलिए, ये आपका rajasthan je वाला आपका बैच है, आपका रहने वाला rajasthan je, ठीक है। तो कोई दिक्कत आती है तो आप बात कर सकते हैं, ठीक है। rajasthan je का जो आपका बैच है वो आपका लाइव रहेगा, लेकिन ये जो आपका थ्योरी वाला बैच है ये आपका रिकॉर्डेड रहने वाला है, ठीक। चलिए बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ेंगे यहाँ पर, आराम से क्वेश्चन पढ़ना है, टाइम अपन काफ़ी है, ठीक है। आराम से क्वेश्चन पढ़ेंगे और आपका यहाँ पर आपको आंसर कर देना। क्वेश्चन पढ़ेगा और आंसर कीजिएगा, क्या यहाँ पर आपका आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन पढ़ेंगे सभी साथी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ for concrete that needs to be use for wearing surface, ठीक है, wearing surface such as runway, road and pavements, according to I S two eight three one nine seven zero the aggregate impact value shall not exceed, ठीक है। तो जब मैं बात करता हूँ आपका वियरिंग कोर्स के बारे में या वियरिंग सरफेस के बारे में अगर मैं बात करता हूँ, तो उस कंडीशन में ये जो आपका एग्रीगेट इंपैक्ट वैल्यू है ये आपका, ठीक है, ये आपका थर्टी परसेंट से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर मैं बेस के बारे में बात करता हूँ, ठीक है, बेस कोर्स के बारे में, base surface, uh, base surface course के बारे में बात करता हूँ, ठीक है, तो उस कंडीशन में आपका क्या हो जाया करेगा, ये आपका 45% से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। यहाँ पर किसके बारे में पूछी गई है बात, यहाँ पे आपकी चल रही है that is for wearing surface के बारे में, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाया करेगा, ठीक है, डी आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाया करेगा, ठीक। क्वेश्चन पढ़ेंगे और आंसर करेंगे, क्या यहाँ पर आपका आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन पढ़िएगा सभी साथी और आंसर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिएगा, यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ आपका which I S code use the recommended guidelines for concrete mix design, ठीक है। तो कंक्रीट मिक्स डिजाइन के ऊपर अगर मैं बात आपसे करता हूँ तो यहाँ पर जो आपका आई एस कोड है, आई एस कोड आपका यूज किया जाता है आई एस कोड 10262, ठीक है, 10262 2009, 10262 2009। तो ये ध्यान रखेंगे, बी आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा करेगा। Option number B will be the correct answer for this question. अब यहाँ पे डाल दिए, चलो कोई बात नहीं, CONCRETE TECHNOLOGY के ऊपर बात चल रही है, कर लेते हैं। According to I S four two thousand, what is the modulus of elasticity of M twenty five grade of concrete? तो आपको पता है कि जो आपका ई सी रहने वाला है that will be equals to 5000 under root F C K, where F C K will be the characteristic strength of concrete at 28 days and value will be taken in newton per M M square, newton per M M square. तो जो ई सी आपका हो जाया करेगा that will be 5000 under root F C K का वैल्यू आपका हुआ 25, तो ये आपका कितना हो गया 525। तो यहाँ पर आपका option number B will be the correct answer for this question. Option number B will be the correct answer for this question, ठीक है। यहाँ पर आपकी बात चल रही है all the ingredients before testing the ingredients and concrete should be, uh, brought to room temperature which is probability, ठीक है, मतलब विच इज प्रोबेबली कितना आपका रहने वाला है बताएँगे जरा एक बार। <laughs> चलिएगा, ठीक है। तो, अ, यहाँ पर किसके बारे में बात चल रही है, यहाँ पर आपकी बात चल रही है कि आपको टेम्परेचर आपको कितना रखना है, तो वो आपका रहने वाला है डेट इज 27 प्लस माइनस 3 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। इसके आपको टोले, अ, अ, ठीक है, टॉलरेंस लिमिट आपकी कितनी रह सकती है, यहाँ पर आपका 3 डिग्री का वेरिएशन आपका रह सकता है, मतलब ये आपका 30 डिग्री से लेकर के, ठीक है, 24 से लेकर के 30 के बीच में आपका वेरिएशन आपका रहने वाला है, ठीक है, 24 से लेकर के 30 के बीच में आपका टेम्परेचर का वेरिएशन रहने वाला है। Option number D will be the correct answer for this question.
क्वेश्चन पढ़ेंगे और आंसर करेंगे, क्या यहाँ पर आपका आंसर रहने वाला है। What will be the target average compressive strength after 28 days for A M forty grade concrete. तो आपको पता है टारगेट मीन स्ट्रेंथ आपका क्या हुआ करता है, वो आपका ये रहने वाला है। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा करेगा, that's will be F C K, और ये वैल्यू आपका कितना हो जाएगा करेगा 1.65 delta. Delta will be the standard deviation, ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन आपका हो जाएगा करेगा कितना, डेल्टा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे टारगेट मीन स्ट्रेंथ के बारे में बात करता हूँ, उसे आपका एफ एम से मैं रिप्रेजेंट कर देता हूँ। एफ एम विल बी द कितना, target mean strength, target mean strength, ये हो गया आपका एफ एम। अब एफ एम को मैं लिख दिया करूंगा, F M will be equal to F C K plus one point six five into delta, ठीक है, one point six five into delta. यहाँ पे जो बात चल रही है वो एम फोर्टी की चल रही है, आपको पता है, ठीक है। एम का मतलब क्या होता है, एम आपका होता है एम रेफर्स टू मिक्स, ठीक है, एम रेफर्स टू मिक्स, ठीक है। और यहाँ पर ये आपका क्या रहे हैं, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ रहने वाली है कंक्रीट का 28 डेज पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये एफ सी के आपका हो गया ये 20, ठीक है। इसके लिए आपका जो ये, अ, सिलेंडर, अ, स्टैंडर्ड डेविएशन का वैल्यू रहने वाला है डेट्स विल बी 5, तो F M will be 40 plus one point six five multiply five. F M का वैल्यू आपका क्या आ जाएगा करेगा, कमेंट करके बताइएगा। कमेंट आपको साथ साथ करना है, साथ साथ का मतलब है एक साथ जो भी आपके क्वेश्चन रहेंगे वो आपको कमेंट करके बता देना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका पाँच तीन चार forty eight point two five M P A, forty eight point two five M P A, option number B will be the correct answer for this question. Option number B यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट हो जाया करेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बढ़ता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन पड़ेगा as per I S four two thousand, generally the test, generally to test the specified compressive strength of concrete the standard size of the cube, uh, of concrete taken as. तो ये आपका क्या रहने वाला है, तो जिस पे आप कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं तो उसके लिए जो आपको क्यूब का साइज रखना है वो आपको पता है कितना रहने वाला है, वो आपका रहने वाला है डेट्स विल बी 150 एम एम, ठीक है। लेकिन अगर मैं सिलेंडर के बारे में बात कर लेता हूँ तो आपका सिलेंडर रहने वाला है, सिलेंडर के ऊपर भी आप काम करते हैं क्या? बात में नहीं आ रही है, सिलेंडर के ऊपर आप नहीं काम करते। आई एस कोड किसके ऊपर काम करता है? आई एस कोड आपका काम करता है क्यूब के ऊपर, ठीक है। लेकिन अगर मैं सिलेंडर के रिस्पेक्ट में बात करता हूँ तो ये आपका हो जाएगा डायमेंशन 150 एम एम एंड ये आपका लेंथ रहने वाला है डेट्स विल बी 300 एम एम, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूं किसके बारे में, स्लेंडर स्ट्रेंथ, जो आपका स्लेंडर स्ट्रेंथ हुआ करेगा वो आपका 80% रहने वाला है क्या, that is for cube strength का। स्लेंडर स्ट्रेंथ जो आपका हो जाया करेगा वो आपका 80% हो जाया करेगा आपका क्यूब स्ट्रेंथ का। कोई डाउट यहाँ तक किसी को, तो option number C will be the correct answer for this question. Option number C यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट हो जाया करेगा। आगे बढ़ते हैं, ये आपका यूपीआरवीएनएल जे में आपका क्वेश्चन आया हुआ है, जो कि आपका किस कोड पर है, I S one zero two six two two thousand nine पर, ठीक है। ये आपका लेटेस्ट कोड आपका जो आपका चल रहा है, जिस पे आपका काम अब, अब चलता है, ठीक है, फॉर्मिक्स डिजाइन के लिए, तो वो आपका क्या रहने वाला है, I S one zero two six two two thousand nine. तो इसमें आपके क्या क्वेश्चन पूछा गया है, the water content for, uh, twenty five M M to fifty M M, uh, slump range was found to be one eighty six litre. कितना, one eighty six litre. Uh, what would be the volume of water if the mix design was intended, uh, intended for hundred mm slump, ठीक है, हंड्रेड एम एम स्लम्प के केस में आपका कीपिंग अदर पैरामीटर कांस्टेंट, केवल यहाँ पर जो आपका स्लम्प का वैल्यू है वो चेंज किया गया है क्या? तो जो आपका आई एस कोड है वो क्या बोलता है कि <coughs> हर 25 एम एम स्लम्प पर आपको, अ, 3 लीटर पानी बढ़ा देना है। बात में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है, अ, सॉरी, हर आपका 25 एम एम का जो आपका स्लम्प होगा अगर वो मैं बढ़ाता हूं तो आपको थ्री पर, अ, थ्री परसेंट आपको वाटर एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा। ये बात समझो। जैसे मान लो कि मैं यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे आपका 50 एम एम तक के ऊपर बात चल रही है, तो 50 एम एम के लिए, 50 एम एम के लिए जो मेरा वाटर है वो मेरा कितना है, वो मेरा 186 लीटर है, ठीक। अब मैंने क्या काम किया, मैंने ये वैल्यू बढ़ा दिया आपका 75 एम एम कर दिया, तो मेरा कितना हो जाएगा इसका 186 का, ठीक है, 1.03, 3% मेरे को बढ़ाना पड़ेगा, 3% मेरे को बढ़ाना पड़ेगा, मैंने ये काम कर दिया। उसके बाद लेकिन मुझे कहाँ तक ले जाना, मेरे तो 100 एम एम स्लम्प आपको चाहिए होगा, मतलब ये जो आपका बढ़ेगा ये 25 की रेंज में बढ़ेगा। जैसे आपका 50 से 75 हुआ, 75 से आपका 100 हो गया, तो 100 ही आपको चाहिए था, और हर आपका 25 एम एम पर आपको 3% वाटर कंटेंट आपको बढ़ा देना है, ठीक है। तो इस कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा, डेट इज 3% इसके लिए, 3% इसके लिए, तो 186 मल्टीप्लाई 1.06, आंसर आप मुझे बता दीजिएगा कितना आपका आंसर आ रहा है। बात समझ में आई कि नहीं आई? हर आपको, अ, 25 एम एम के स्लम्प के ऊपर आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है, और उसके हिसाब से आपको यहाँ पर आपका आंसर बना देना है। तो यहाँ पर ये आपका आंसर हो जाएगा कितना, अप्रोक्सीमेटली 197 लीटर के अराउंड आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर option number, option number B will be the correct answer for this question. Option number B will be the correct answer for this question. B answer यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाया करेगा। कोई डाउट अगर यहाँ पर किसी को है तो वो मुझे बताइएगा, फिर देख लेंगे क्या आपकी चीजें यहाँ पर रहने वाली हैं।
क्वेश्चन पढ़ेंगे, यहाँ पर आपकी बात चल रही है which of the following is not a test, ठीक है, which of the following is not a test used for judging the aggregate for their desirable properties and suitability on roads, ठीक है, एंड सुटेबिलिटी ऑन रोड्स। तो यहाँ पर Los Angeles abrasion test, soundness test, specific gravity test and VB test, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। तो यहाँ पर ये जो आपका वीबी टेस्ट रहता है ये आपका यूज नहीं किया जाता, क्योंकि यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर आपका नोट के बारे में बात चल रही है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे option number D will be the correct answer for this question. Option number D यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट हो जाया करेगा। आगे मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ, क्वेश्चन पढ़िएगा सभी साथी, क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। चलिएगा बात की जाएगा, ठीक है। तो एक आपका यहाँ पर आपकी परमिसिबल लिमिट आपसे पूछ लेगा, ठीक है, I S four five eight two thousand के हिसाब से, ठीक है, अ, अगर मैं कंक्रीट प्रिपेयर करना चाहता हूँ, ठीक। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर मैं ऑर्गेनिक के बारे में बात कर लेता हूँ, ऑर्गेनिक के बारे में बात कर लेता हूँ, अगर मैं इनऑर्गेनिक के बारे में बात कर लेता हूँ, अगर मैं आपसे सल्फेट के बारे में बात कर लेता हूँ, अगर मैं आपसे क्लोराइड के बारे में बात कर लेता हूँ, तो यहाँ पर ये आपका आई एस तीस पच्चीस अलग अलग इनके पार्ट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑर्गेनिक के लिए आपका कितना वैल्यू जाया करेगा, that is 200 milligram पर लीटर। इनऑर्गेनिक की जब मैं बात करूंगा तो उसके लिए आपका कितना हो जाया करेगा, that is maximum permissible value, ठीक है, कितना हो जाया करेगा, that is 3000 milligram पर लीटर। अच्छा, अगर मैं सल्फेट के बारे में बात करता हूं तो उसके लिए आपका वैल्यू क्या हो जाया करेगा, that will be 400 milligram पर लीटर, that is 400 milligram पर लीटर। अगर मैं क्लोराइड के बारे में बात करता हूं, लेकिन इसमें आपकी दो कंडीशन होगी। अगर मैं पीसीसी के बारे में बात करता हूं तो that will be 2000 milligram पर लीटर आपका हो जाया करेगा for PCC. But in case of rcc, but in case of rcc that is 500 milligram पर लीटर इन केस ऑफ rcc. तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया था, यहाँ पर आपसे पूछा गया था ऑर्गेनिक सॉलिड के लिए, ठीक है। ये आपका अलग-अलग कंडीशन में आपकी चीजें हैं। तो यहाँ पर ये आपको कितना हो जाया करेगा, that is option number B will be the correct answer for this question. Option number B यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट हो जाया करेगा। क्वेश्चन पढ़ेंगे और आंसर करेंगे, क्या यहाँ पर आपका आंसर रहने वाला है।
ठीक है, चलेगा। तो यहाँ पर आपकी बात चल रही है as per I S 1026 2009, what is the maximum nominal size of aggregate for concrete per cubic metre for concrete mix design, the maximum amount of water. ठीक है, मतलब ये पूछा गया है कि जो आपका मैक्सिमम साइज रहने वाला है उसके रिस्पेक्ट में जो आपका मैक्सिमम वाटर रहने वाला है इस कोड के हिसाब से वो आपका कितना रहने वाला है, वो आपका कितना रहने वाला है। तो ध्यान रखेंगे दैट इज 208 लीटर। ठीक है, ए आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाया करेगा 208 लीटर। अ, तो यहाँ पर ए आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाया करेगा। किसके रिस्पेक्ट में पूछी गई है? मैक्सिमम साइज के रिस्पेक्ट में, मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट के रिस्पेक्ट में जो पानी होगा इस IS code के हिसाब से वो कितना आपका रहने वाला है, 208 लीटर। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ेंगे, the fineness modulus of sand used in construction work for plastering purpose as per I S, uh, 1542 1992 shall be in the range of. ठीक है, shall be in the range of. तो मैंने आपको ये बताया था, अगर मैं बात करता हूं आपसे फाइनेस मॉडुलस के बारे में, अगर मेरे पास फाइन सैंड हो सकता है मेरे पास, ठीक है, मेरे पास मीडियम सैंड हो सकता है, तो क्या मेरे पास कोर्स सैंड भी हो सकता है क्या? कोर्स सैंड भी मेरे पास हो सकता है। जब मैं फाइन सैंड के बारे में बात करूंगा, जब मैं आपका मीडियम सैंड के बारे में बात करूंगा, जब मैं आपका कोर्स सैंड के बारे में बात करूंगा, तो फाइन सैंड के केस में जो मेरा फाइननेस मॉडुलस हुआ करेगा, ठीक है, फाइननेस मॉडुलस, तो वो मेरा कितना रहने वाला है आपको पता है, वो आपका 2.2 से आपका 2.6, और इसमें आपका 2.6 से 2.9, यहाँ पर 2.9 से 3.2, ये आपको पता है। बट यहाँ पे जो बात चल रही है वो, वो, वो आपकी बात चल रही है प्लास्टरिंग वर्क के लिए, प्लास्टरिंग पर्पस के लिए आपको यहाँ पर यूज करना है, यहाँ पर आपको बताना है। तो उस कंडीशन में और भी ज्यादा फाइन सैंड का रिक्वायरमेंट आपको होगा, जिसका फाइननेस मॉडुलस अप्रोक्सीमेटली 1.2 से लेकर के, ठीक है, 2.2 इसके बीच में आपका रेंज के बीच में आपका फाइननेस मॉडुलस का वैल्यू हुआ करेगा। मतलब इससे भी फाइनल के ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। Option number B will be the correct answer for this question. Option number B यहां पर आपका आंसर करेक्ट हो जाया करेगा। ठीक है, कोई डाउट है तो आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट कर दीजिएगा बस। ठीक है, a repeat, a repeat test shall be made if indi-, if individual compressive strength of co-, of a concrete of a cube, sorry, individual compressive strength of a cube varies from the average compressive strength of the batch of 3 cube. आपको पता है कि भाई आपको compressive strength अगर निकाल।